Good morning students, this is your maths period. Chapter number first, numbers and numeration हमने स्टार्ट किया हुआ है, उसी को ही हम कंटिन्यू कर रहे हैं। Today's our topic is ascending and descending order. First of all आपको क्लियर होना चाहिए what is ascending and descending order. Ascending order क्या होता है? When we write the numbers from smallest to greatest, जब हम नंबर को स्मॉलेस्ट से ग्रेटेस्ट तक राइट करते हैं, it is called ascending order. क्या होता है ascending order? When we write numbers from smallest to greatest, जब हम नंबर को स्मॉलेस्ट से ग्रेटेस्ट में राइट करते हैं, then it is called ascending order. And what is descending order? Opposite होता है असेंडिंग ऑर्डर का descending order. When we write numbers from greatest to smallest, जब हम नंबर को ग्रेटेस्ट टू स्मॉलेस्ट, बड़े से छोटे के फॉर्म में लिखते हैं, तो it is called ascending order. ठीक है, let's see one example. Ascending order, when we write number from smallest to greatest, it is called ascending order. When we write number from greatest to smallest, then it is called descending order. जब हम छोटे से बड़े के फॉर्म में लिखते हैं तो वो होता है असेंडिंग ऑर्डर। जब हम बड़े से छोटे के फॉर्म में लिखते हैं तो होता है descending order. Let's start exercise one E. Question number one is write the numerals in ascending order. In numerals को असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। न्यूमेरल होता है जो नंबर के फॉर्म में होता है। सबसे पहले आप ये देखिए, ये सारे गिवन नंबर्स इक्वल डिजिट के हैं, यस। अब देखिए सबसे छोटा कौन सा है। असेंडिंग ऑर्डर क्या होता है? स्मॉलेस्ट टू ग्रेटेस्ट। सबसे छोटा क्या है? 285। अब जो हमारा हो गया, जो हमारा हो गया उस पर हमें क्या करना है? क्रॉस लगा देना है। ठीक है, अब इन बचे हुए से छोटा कौन सा है? ये दिस वन। ठीक है, फिर इस पर क्रॉस लगा दो। इन बच्चे में से छोटा कौन सा है? दिस वन, इस पर क्रॉस लगा दो। यहाँ लिखने के बाद एंड में क्या बचा? 794। More examples are 129, 291, 921, 200, 299। ये हमें गिवन है। ठीक है, हमें देखना है सब इक्वल डिजिट के हैं, यस। इक्वल नंबर के हैं, मतलब नंबर इक्वल है सब में, थ्री डिजिट्स हैं। अब सबसे छोटा देखो 129, इस पर कट लगा दो। इन बच्चे में से सबसे छोटा क्या है? 291। इन बच्चे में 291 में कट लगा दो। इन बच्चों में से सबसे छोटा क्या है? 299, इस पर कट लगा दो। एंड में क्या बचा? 921। तो इससे आपको क्लियर होगा होगा असेंडिंग ऑर्डर क्या होता है, स्मॉलेस्ट टू ग्रेटेस्ट। फिर देखो इसमें सबसे बड़ा क्या है?
सबसे छोटा, सबसे छोटा क्या? फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, इस पर कट लगा दो, क्रॉस। इन बच्चों में से सबसे छोटा कौन सा? फाइव हंड्रेड फिफ्टी सेवन, इस पर क्रॉस लगा दो, ये बचे हुए हैं। इन बच्चों में सबसे छोटा कौन सा? फाइव हंड्रेड एट्टी टू, इस पर क्रॉस लगा दो, एंड में क्या आएगा? Five hundred ninety. Next part देखिए, six hundred twenty, two hundred sixty, seven hundred one, seven hundred seventy seven. सबसे छोटा टू हंड्रेड सिक्सटी, क्रॉस लगा दो। उससे बड़ा सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी, क्रॉस लगा दो। इन बच्चों में सबसे छोटा क्या है? सेवन हंड्रेड वन, क्रॉस लगा दो, एंड में seven hundred seventy seven. Last one, four hundred twenty nine, four hundred ninety, three hundred sixty, five hundred ten. इसमें सबसे छोटा क्या है? थ्री हंड्रेड सिक्सटी, क्रॉस लगा दो। बच्चे में सबसे छोटा क्या है? फाइव हंड्रेड ट्वेंटी नाइन, इस पर क्रॉस लगा दो। इन दोनों में छोटा कौन सा? फाइव हंड्रेड नाइन्टी, इस पर क्रॉस लगा दो। एंड में क्या बचा? फाइव हंड्रेड टेन। ये तो था आपका ascending order. Now question number second is descending order. क्या बताया मैंने आपको डिसेंडिंग ऑर्डर? जब हम नंबर्स को ग्रेटेस्ट से स्मॉलेस्ट फॉर्म में राइट करते हैं then it is called descending order. सबसे पहले greatest to smallest, when we write number from greatest to smallest then it is called descending order. सबसे बड़ा क्या? नाइन हंड्रेड सिक्सटीन, क्रॉस कर दो। बचे हुए में से सबसे बड़ा क्या है? सिक्स हंड्रेड नाइनटीन, क्रॉस कर दो। जो लिख दिए यहाँ पे उसी को क्रॉस करना। इन दोनों बच्चों में से छोटा कौन सा है, बड़ा कौन सा है? वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स, क्रॉस कर दो। एंड में आया वन हंड्रेड सिक्सटी नाइन। ठीक है, देखिए इनमें से सबसे बड़ा कौन सा? फोर हंड्रेड फोर्टी, राइट कर दो यहाँ पे क्रॉस। जो यहाँ राइट करो उस पर क्रॉस लगा दो उसके यहाँ पे। बच्चे में से सबसे बड़ा क्या? फोर हंड्रेड ट्वेंटी, इस पर क्रॉस लगा दो लिखने के बाद। Four hundred ten, two hundred forty, which one is greater? Four hundred ten, उस पर क्रॉस लगा दो। बचा क्या? टू हंड्रेड फोर्टी। इसी तरह से आपको करना है। सबसे पहले सबसे बड़ी डिजिट, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, एंड में सबसे छोटी। जैसे three hundred ninety, four hundred thirty, three hundred forty, four hundred ninety, which one is greater? Four hundred ninety, cross लगा दो। बचे हुए क्या है? Three hundred ninety, four hundred thirty, three hundred forty, क्या बड़ा है? फोर हंड्रेड थर्टी। अब इन दोनों में से क्या बड़ा है? थ्री हंड्रेड नाइन्टी, एंड में three hundred forty. Next three hundred twenty five, two hundred twenty five, five hundred twenty five, four hundred twenty five, कौन सा बड़ा है इसमें? फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, इस पर क्रॉस लगा दो। बच्चों में सबसे बड़ा क्या है? Five, four hundred twenty five, इस पर क्रॉस लगा दो। बच्चों में बड़ा कौन सा है? Three hundred twenty five and में टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। Last देखिए सबसे बड़ा क्या है? सिक्स हंड्रेड थर्टी लिखते ही क्रॉस लगा दो। बचे में से बड़ा कौन सा है? फाइव हंड्रेड ट्वेंटी क्रॉस लगा दो। अब बचे में से बड़ा क्या है? फोर हंड्रेड सिक्सटी लिखते ही क्रॉस लगा दो। एंड में क्या बचा? टू हंड्रेड टेन तो आपके टू कंसेप्ट यहाँ पे क्लियर हो गए हैं असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर आई होप आपको क्लियर हो गए होंगे। अगर कोई भी डाउट आता है तो मुझसे क्लियर कर लेना। अब मेंटल मैथ्स है which number comes just after after होता है बाद में, इनके जस्ट आफ्टर बिल्कुल बाद में कौन सा नंबर आता है? वन हंड्रेड नाइन के बाद क्या आता है? Just after one hundred ten nine hundred ninety nine के जस्ट आफ्टर क्या होता है? One thousand five hundred nine के जस्ट आफ्टर क्या होता है? फाइव हंड्रेड टेन अगर आपको अच्छे से काउंटिंग आती है तो आप ये आफ्टर बिफोर ईजिली कर सकते हैं। तो आपको ये बुक में ही कंप्लीट करना है with neat and clean hand writing के से, ठीक है? और कोई भी आपको डाउट लगता है तो मुझसे क्लियर कर लेना। Thank you have a nice day.